छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। बचपन से ही सबके मन में एक सपना होता है, कोई व्यक्ति एक अच्छा इंजीनियर बनना चाहता है, कोई आर्किटेक्ट बनना चाहता है, कोई बिल्डर बनना चाहता है, कोई सिंगर बनना चाहता है, कोई डांसर बनना चाहता है, कोई एक्टर बनना चाहता है, कोई प्रोड्यूसर बनना चाहता है, कोई फोटोग्राफर बनना चाहता है, कोई motivational speaker बनना चाहता है और अपने Passion को पूरा करना चाहता है। और ये सपना उसके मन में बचपन से ही होता है, लेकिन कई बार निजी कारणों से, पारिवारिक कारणों से, सामाजिक कारणों से वो व्यक्ति ऐसा नहीं कर पाता। फैमिली रीजन, कई बार उन्हें ऐसा लगता है कि मेरे परिवार में मुझे कोई सपोर्ट नहीं करेगा। सोशल रीजन, सामाजिक कारण, कई बार आप जो अपने मन में अपना सपना संजोए हुए हैं वो सामाजिक कारणों से पूरा नहीं हो पाता। मतलब यदि मेरे परिवार में कोई डांसर बना तो समाज में हमारी क्या प्रतिष्ठा रह जाएगी, यदि हमारे घर से कोई सिंगर बना तो समाज में हमारी क्या प्रतिष्ठा रह जाएगी। समाज के डर से भी कई बार बहुत सारे लोग अपनी life में अपने Passion को फॉलो नहीं कर पाते। कुछ दिन पहले आमिर खान की एक मूवी आई थी dangal, जिसमें दिखाया गया था कि हरियाणा के एक छोटे से गांव में दो लड़कियों ने जब कुश्ती प्रतियोगिता में भाग लिया, कितने सारे लोगों ने उस परिवार के सदस्यों को और उन लड़कियों को ताना दिया। सामाजिक रूप से उनको कोई साथ नहीं मिला, लेकिन वो अपने लक्ष्य पर अडिग थे और उसको प्राप्त करने की लालसा उनके मन में निरंतर चल रही थी। और एक दिन जब वो लड़कियां ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेकर आईं तो उस परिवार की साख न केवल हमारे भारतवर्ष में बल्कि संपूर्ण विश्व में मजबूत हो गई।
अब आप भी अपनी ज्वेलरीज की वैरायटीज को माई आभूषण ऐप पे डाल सकते हो और सीधा ग्राहकों से जुड़ सकते हो। अभी डाउनलोड करें ऐप माई आभूषण।
पर्सनल रीजन, कई बार जब हम अपने Passion की ओर कदम बढ़ाने की शुरुआत करते हैं तो हमारे मन में कई बार अनसिक्योरिटी आती है। हमें लगता है कि सबसे पहले अपना career सेट कर लूं, सबसे पहले अपनी job सेट कर लूं, उसके बाद अपने Passion के बारे में सोचूंगा। और अगर मुझे अपने Passion में सफलता नहीं मिली तो मेरी फाइनेंशियल पोजीशन दाव पर लग जाएगी। निजी कारणों से भी कई बार हम अपने Passion को फॉलो नहीं करते हैं। फाइनेंशियल रीजन भी अपने Passion को फॉलो ना कर पाने का एक बहुत बड़ा कारण है। कई लोग आर्थिक शक्ति के रूप में इतने मजबूत नहीं होते कि वो अपने आय का बहुत बड़ा हिस्सा या एक छोटा सा हिस्सा भी अपने Passion पर लगा सकें। फॉर एग्जाम्पल, आपके परिवार की आय यदि अधिक नहीं है और आपका Passion है कि मुझे राइफल शूटिंग सीखनी है, तो आपको पता है कि राइफल खरीदने के लिए बहुत अधिक पैसे लगते हैं, उसकी कोचिंग के लिए बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है और बहुत सारा समय भी लगाना पड़ता है। ऐसे में कई बार आर्थिक स्थिति मजबूत ना होने की वजह से भी हम अपने Passion को फॉलो नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे लोग जिनकी life में एक मोटिव होता है कि मुझे बॉडी बिल्डिंग करनी है, लेकिन वो जानते हैं कि बॉडी बिल्डिंग एक एक्सपेंसिव गेम है, एक महंगी गेम है, एक रॉयल गेम है, उसमें बहुत अधिक समय और पैसा लगता है, जिसके कारण आर्थिक स्थिति मजबूत ना होने की वजह से वो उसको अपने Passion के रूप में कभी भी पूरा करने के बारे में नहीं सोचते हैं। इन सभी कारणों की वजह से आप अपने Passion पर फोकस ना करके एक job सिक्योरिटी, एक बिजनेस सिक्योरिटी या एक प्रोफेशनल कोर्स की ओर अग्रसर हो जाते हैं और जैसे ही किसी दिन आपके सामने आपके Passion से संबंधित कोई भी व्यक्ति कोई अचीवमेंट करता है या उससे संबंधित कोई एक्टिविटी आप देखते हैं तो आपके मन में वो आपका सपना दोबारा जागता है और आपके दिल को बहुत खुशी मिलती है। साथ ही साथ एक दुख भी होता है कि यार मैं ये अपना Passion पूरा नहीं कर पाया, लेकिन इस व्यक्ति ने इस Passion को पूरा किया, इसके लिए मुझे बहुत खुशी है। कि कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि आपका वो Passion क्या था और वो कौन सा ऐसा कारण था जिसकी वजह से आप अपने उस Passion को आगे नहीं बढ़ा पाए या उस पर काम नहीं कर पाए। मैं Dr. Amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।